हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12 Chemistry Ncert में चैप्टर सेकंड चल रहा है, चैप्टर टू चल रहा है बच्चों। और क्रम से वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर रहा हूं प्लेलिस्ट में, तो प्लेलिस्ट आप लोग विजिट करें Shiv Coaching Classes में और विधिवत रूप से तैयारी करें। आज का जो हमारा चैप्टर टू में है, अनादर्श विलयन के प्रकार के बारे में हम चर्चा करेंगे। आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन हमने दो भागों में बांटा था कि जो राउल्ट के नियम का पालन करता है उसे आदर्श विलयन, जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता उसे हम अनादर्श विलयन कहते हैं। इसको हमने पिछले लेक्चर में चर्चा किया था, इसलिए तो कहता हूं कि लेक्चर क्रम से देखें। यदि आप प्लेलिस्ट में क्रम से देखेंगे तो आपको मजा भी आएगा कि हाँ सर आज इतना पढ़ाए थे, कल इतना पढ़ाए, तो उसको प्रॉपर रूप से नोट्स भी बनाते चलते हैं। और नोट्स आपके पास नहीं है तो मात्र हंड्रेड रुपीज चार्ज लगता है। कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। यही नोट्स प्रोवाइड किया जाता है बच्चों, जो आपको मिल, दिख रहा है यही नोट्स आपको प्रॉपर रूप से मात्र हंड्रेड रुपीज लिया जाता है, तो आप ले सकते हैं। ठीक, तो इसको समझने के लिए सबसे पहले अपन राउल्ट के नियम को समझते हैं। राउल्ट साहब क्या बताए थे? राउल्ट साहब ये बताए थे कि जैसे हमारे पास एक विलयन है, क्या हमारे पास एक विलयन है, और इस विलयन में बच्चों आपका विलेय जो मिला है वो अवाष्पशील है। क्या है? अवाष्पशील है। तो उन्होंने बोला कि अवाष्पशील विलेय युक्त विलयन, अवाष्पशील विलेय युक्त विलयन का जो वाष्प दाब है, अब जैसे अवाष्पशील है ना, इस स्थिति में विलयन और विलायक दोनों का वाष्प दाब समान होता है। तो विलयन का वाष्प दाब या विलायक का वाष्प दाब विलायक के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है। तो पी ए बराबर के इंटू एक्स ए। शुद्ध विलायक के लिए बच्चों हमारा पी ए जो होता है वो पी नॉट ए के बराबर हो जाता है और एक्स ए का मान होता है एक। इस स्थिति में यदि हम यहाँ पर रखेंगे तो P naught A X A का मान एक रखेंगे तो के का मान आ जाएगा, और फिर से के का मान इसमें रख देंगे तो आपका आएगा पी ए बराबर के का मान आपके पास है P naught A into X A. ये लो भाई साहब, ये हमारा राउल्ट का नियम है। राउल्ट का नियम ज्यादा लंबा चौड़ा है ही नहीं भाई, बहुत ही सिंपल है। आपने राउल्ट का नियम नहीं पढ़ा तो जाकर देखो ना, क्रम से मिल जाएगा, बेहतर रूप से आपको समझ में आएगा। ये राउल्ट का नियम है, वही एक घटक के लिए है। दूसरे घटक के लिए यदि पी बी बराबर तो P zero B into X B, ये आपका हो गया दूसरे घटक के लिए। तो जो राउल्ट के नियम का पालन करता है बच्चों उसे हम बोलते हैं आदर्श विलयन, और जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता उसे हम अनादर्श विलयन कहते हैं। जैसे आदर्श विलयन में हमने आपको समझाया था कि आदर्श विलयन है, इसका मतलब ये हुआ कि राउल्ट के नियम का पालन करता है, यानी पी ए जो है P naught A into X A और पी बी जो है वो P naught B X B के बराबर होता है। ये आदर्श विलयन कहलाता है। अनादर्श विलयन के बारे में हमने चर्चा किया था कि अनादर्श यदि विलयन है अनादर्श यदि विलयन है वो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते, मतलब पी ए जो है not equal P naught A into X A, और जो पी बी है वो not equal P naught B into X B है। यानी यदि बराबर आ गया तो आदर्श विलयन, बराबर नहीं है तो अनादर्श विलयन। अच्छा, कंडीशन ये है कि बराबर नहीं है तो इसका मतलब ये है कि विलयन का जो वाष्प दाब या तो अधिक होगा या तो कम होगा, सही है कि नहीं? पी ए का मान या तो अधिक होगा, विलायक का वाष्प दाब अधिक हो सकता है, पीबी का मान अधिक हो सकता है या कम हो सकता है, दो ही कंडीशन तो होंगे, तीसरा कंडीशन तो हो नहीं सकता। या तो आपका पीए का मान अधिक होगा या तो कम होगा। तो दो कंडीशन बताया गया कि भाई साहब या तो अधिक हो जाए, जैसे मैंने कहा कि पीए का मान हो सकता है अधिक हो जाए, ठीक है, पी not A x से, एक्स ए से, या पीबी का मान अधिक हो जाए P naught A X A से। लेकिन दूसरा कंडीशन ये भी तो है कि जो पी ए का मान कम हो जाए पी not A x से, ठीक है, या पीबी का मान ए के लिए हो गया कम हो जाए P naught B X B से, दोनों कंडीशन है। तो बोला भाई जब अधिक हो जाए मतलब राउल्ट के नियम से अधिक हो जाए, तब इस स्थिति में इसको क्या बोलेंगे हम, धनात्मक विचलन युक्त विलयन। अधिक है ना, तो अनादर्श विलयन को भी दो भागों में बांट दिया गया, एक धनात्मक विचलन युक्त विलयन और एक ऋणात्मक विचलन युक्त विलयन। तो बोला जब बाष्प दाब ही अधिक हो जाए तो इसको हम बोल देंगे धनात्मक, धनात्मक विचलन युक्त विलयन, विचलन युक्त विलयन, युक्त विलयन आपका हो जाएगा। और बच्चों जब कम की बात आ जाएगी तो आप कह दोगे ऋणात्मक विचलन युक्त विलयन। सिंपल है कि धनात्मक कब होगा, जब अधिक हो गया, ऋणात्मक कब होगा, जब कम हो जाए। इससे निष्कर्ष निकला, समझ रहे ना। तो कहने का मतलब धनात्मक विचलन वाले विलयन किसे कहेंगे बच्चों, ऐसे विलयन जिनका कुल वाष्पदाब राउल्ट के नियम द्वारा आरोपित, आ, कुल वाष्पदाब से अधिक होता है। अपेक्षित होना चाहिए, यहां पे अपेक्षित होना चाहिए, यहां पर आप इसको बनाओ अपेक्षित कुल वाष्पदाब से अधिक होता है। यानी हमने आपको ये तरीका ही बता दिया ना कि जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते उन्हें अनादर्श विलयन कहते हैं। अब यदि अधिक हो जाएगा, जो कुल वाष्पदाब है राउल्ट के वाष्पदाब से यानी आपेक्षिक वाष्पदाब से अधिक हो जाए, देखो ना भाई यहां पर ऐसे विलयन जिनका कुल वाष्पदाब राउल्ट के नियम द्वारा अपेक्षित कुल वाष्पदाब से अधिक होता है तो धनात्मक विचलन वाले विलयन कहलाते हैं। ठीक है, यदि हम बात करें ऋणात्मक विचलन वाले विलयन की तो इसकी परिभाषा है कि ऐसे विलयन जिनका कुल वाष्पदाब राउल्ट के नियम द्वारा अपेक्षित कुल वाष्पदाब से कम होता है ऋणात्मक विचलन वाले विलयन कहलाता है। आपका डिफरेंस भी तैयार होता चलेगा, परेशान मत होना। पहला डिफरेंस भी है, इसलिए तो साथ लेकर चलता हूं बच्चों। पहला डिफरेंस यही चीज होगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, चीजें क्लियर है। चलो हम एक एक स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं भाई, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगा ना। अब देखो बोला यह गया कि जो आपका आदर्श विलयन है, आदर्श विलयन इसमें एंथैल्पी परिवर्तन नहीं होता है, यानी डेल एच मैक्सिमम या मैक्सिमम भी लिख सकते हो आप, इसका मान जीरो होता है। और आयतन में भी परिवर्तन नहीं होता है, यानी डेल we maximum या मैक्सिमम लिख सकते हो जीरो होता है। ये आदर्श के लिए बात की जा रही है, लेकिन अनादर्श में ऐसा नहीं होता है। अनादर्श में परिवर्तन होता है। अनादर्श में आपका डेल एच ये भी जीरो के बराबर नहीं होगा, और बच्चों डेल we ये भी जीरो के बराबर नहीं होगा। तो दो कंडीशन हो सकता है। दो कंडीशन कैसे? जब ये जीरो से अधिक हो जाए, मतलब जितना होना चाहिए एक्चुअल में उससे बढ़ जाए, तो आपका डेल एच मैक्सिमम या तो आपका प्लस वीई हमने कर दिया, मतलब जितना चाहिए उससे ज्यादा है, ऐसे हमारा डेल we भी आपका प्लस हो जाएगा, यानी अधिक हो जाए, कुल मिलाकर के ऊष्मा का अवशोषण हो जाए। भाई ये अधिक कब होगा? एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी तब, ठीक है। और आयतन में यदि वृद्धि हो जाए तो कहने का मतलब आयतन में प्रसार हो जाए। तो कुल मिलाकर के अनादर्श विलयन में दो कंडीशन है, एक तो डेल एच में यदि वृद्धि हो जाए या तो डेल एच में कमी आ जाए। डेल एच में वृद्धि कब होगा बच्चों? एंथैल्पी में परिवर्तन होगा। वृद्धि कब होगी? जब ऊष्मा का अवशोषण होगा, मतलब ऊष्मा का अवशोषण हो जाए तो ये डेल एच में वृद्धि हो जाती है, इसलिए लिखा गया प्लस we. इसी प्रकार से आयतन में प्रसार होता है, धनात्मक में बड़ा होता है, धनात्मक मतलब धन ही तो प्लस ही होगा, तो इसके आयतन में भी प्रसार हो जाता है, ठीक है। लेकिन वहीं पर जब आप ऋणात्मक विचलन की बात करोगे बच्चों, तो यहां पर जो आपका डेल एच है वो मिनिमम होता है, इस बार मिनिमम होगा बच्चों, ठीक है। मैक्सिमम का मतलब यहां पर अधिकतम माइनस में जा रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें ऊष्मा का क्या होगा? उत्सर्जन होगा। उत्सर्जन होगा मतलब ऊष्मा निकलेगा तो ऊष्मा की कमी होगी, इसलिए माइनस दर्शा दिया गया। इसलिए तो बोलते हैं ऋणात्मक विचलन युक्त विलयन या ऋणात्मक विचलन वाले विलयन। तो इसमें ऊष्मा का क्या होता है बच्चों? उत्सर्जन होता है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। डेल we में आपका आयतन में कमी होगी, संकुचन होता है, आयतन में संकुचन होता है। ये चीज है बच्चों की ऋणात्मक विचलन वाला। तो दो तीन अंतर तो क्लियर हो गया होगा, तो फिलहाल इतना क्लियर है, चीजें समझ में आ गया, थोड़ा बहुत परिभाषा वगैरह। अब यहां पर बच्चों अंतर देख लेते हैं। तो अंतर किसके किसके बीच है? धनात्मक विचलन वाले विलयन और ऋणात्मक विचलन वाले विलयन।
धनात्मक विचलन वाले विलयन में आपने समझा कि भाई साहब जो राउल्ट के नियम से भी अधिक वाष्प दाब रखता हो उसे हम धनात्मक विचलन वाले विलयन कहते हैं। ऐसे विलयन जिनका वाष्प दाब राउल्ट के अपेक्षित वाष्प दाब से अधिक है, वाष्प दाब से अधिक है अर्थात पी ए जो है वो अधिक है P not A X A, और जो पी बी अधिक है P not B X B. तो ये पहला डिफरेंस हो गया, मतलब जिसका वाष्प दाब राउल्ट के परिकलित वाष्प दाब से अधिक हो, और यदि कम हो जाए P A less than P naught A X A और P B less than P naught B X B, तो भैया यदि कम हो गया तो ऋणात्मक विचलन वाला विलयन कहलाएगा। ठीक है, जो हमारा धनात्मक मतलब धनी प्लस, तो ऊष्मा का अवशोषण होगा तभी उसके अंदर की ऊष्मा में वृद्धि होगी, इसलिए एंथैल्पी परिवर्तन अधिकतम होगा यानी प्लस में जाएगा। लेकिन यदि ऋणात्मक मतलब कमी, अर्थात इसमें ऊष्मा का उत्सर्जन होगा, जब ऊष्मा निकलेगा तभी तो उसमें कमी आएगी, इसलिए एंथैल्पी में कमी आती है, इसलिए माइनस भी हो जाएगा। ठीक है, अच्छा धनात्मक विचलन में आप कहो कि आयतन में क्या होता है, प्रसार होता है, आयतन में प्रसार, आयतन में वृद्धि मतलब आयतन में प्रसार। और ऋणात्मक विचलन वाले विलयन में कहोगे तो आयतन में क्या होता है, संकुचन होता है, थोड़ा सा कमी होता है। ठीक है, ये तीन, तीन डिफरेंस हो गया बच्चों। इसके बाद एक निश्चित संघटन पर विलयन का वाष्प दाब अधिकतम होता है और क्वथनांक न्यूनतम होता है। जब धनात्मक विचलन विलयन की बात करते हैं तो निश्चित संघटन पर विलयन का वाष्प दाब अधिकतम और क्वथनांक निम्नतम होता है, जबकि ये निश्चित संघटन पर विलयन का वाष्प दाब न्यूनतम और क्वथनांक, अ, क्वथनांक अधिकतम होता है। एक अपोजिट तो रहेगा ही रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, एक अपोजिट रहना ही रहना है। और एक आध एग्जाम्पल भी, जैसे मैंने कहा एथिल एल्कोहल और पानी मिला दो तो ये आपका धनात्मक विचलन वाला विलयन कहलाता है। एथिल एल्कोहल और पानी, आप मेथिल एल्कोहल भी ले लो और पानी, ठीक है। और जैसे यहां पर अम्ल और पानी आप मिला दो, एच टू ओ और H C L, H two O और एच एन ओ थ्री, तो अम्ल मिलाओगे तो हमेशा वो ऋणात्मक विचलन वाला विलयन कहलाएगा। एक और अच्छा डिफरेंस है जिसे आपको तैयार करना चाहिए, जो आपका धनात्मक विचलन वाला विलयन होता है ना बच्चों, ये समक्वाथी विलयन, निम्न तापीय समक्वाथी विलयन बनाता है। निम्न तापीय समक्वाथी विलयन, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप जिसे बोला जाता है, निम्न तापीय समक्वाथी विलयन। और जो आपका ऋणात्मक विचलन होता है ये उच्च तापीय, या इस प्रकार से हम कह सकते हैं मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, यानी उच्च तापीय समक्वाथी विलयन बनाता है। लिखो आप लोग कि ऋणात्मक विचलन वाले विलयन उच्च तापीय, उच्च तापीय समक्वाथी विलयन बनाता है, उच्च तापीय समक्वाथी विलयन बनाता है बच्चों। ठीक, तो ये चार पांच डिफरेंस आपको तैयार करना चाहिए धनात्मक विचलन वाले विलयन और ऋणात्मक विचलन वाले विलयन में।
जो राउल्ट के परिकलित बाष्प दाब से अधिक होता है तो धनात्मक, जो कम होता है ऋणात्मक। धनात्मक में एंथैल्पी परिवर्तन होता है तो ऊष्मा का अवशोषण होता है तो एंथैल्पी में वृद्धि होती है। ऋणात्मक में ऊष्मा का उत्सर्जन तो एंथैल्पी में कमी आती है। ऐसे हम धनात्मक विचलन वाले विलयन में कहते हैं कि आयतन में क्या होता है, प्रसार होता है, इसलिए आयतन में वृद्धि, और इसमें आयतन में क्या संकुचन होता है, इसलिए कमी। ठीक है, ये आपका निम्न तापीय समक्वाथी विलयन बनाता है, ये उच्च तापीय एजियोट्रोप बनाता है। ठीक है, और इसमें बच्चों इसका क्वथनांक निम्नतम होता है, इसका क्वथनांक उच्चतम होता है। और एक आध एग्जाम्पल आपने सीख ही लिया होगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। नोट्स लेना है यदि आपको तो कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, इसमें आप कंटेक्ट कर सकते हैं। छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, हंड्रेड रुपीज चार्ज है, प्रॉपर रूप से नोट्स दिया जाता है। जय हिंद, वंदे मातरम।